आज हंगामाटू OTT प्लैटफॉर्म पर रिलीज होनी जा रही है। शिल्पाशिटी के पती राज कुंद्रा के कारणा में सामने आये हैं। हर जगह उनकी ही चर्चा हो रही है। शिल्पाशिटी इस फ्लिम की किरदार है तो क्या हंगामाटू पर कोई असर पड़ेगा आये जानते हैं रतन जैन चोके इस फ्लिम के प्रोडूसर है। किया है, फ्लिम की पब्लिसिटी भी खत्म हो चुकी है, शिल्पा के पर्सनल मैटर है, हमारा कोई इसमें लेना देना नहीं है। हरे खबर तो शिल्पा शिटी के नाम से ही जुड़ी हुए है, वह तो होना ही है, वरना राज कुंद्रा को कौन जानता है। हाँ, राज कुंद्रा कैसे बॉल्योड हो गया, वह न प्रोडूसर है, न एक्टर है, न डायरेक्टर है, वह एक एक्ट्रेस का पती है, एक बड़ी एक्ट्रेस का पती कुछ करे, तो उसे बॉल्योड से कोई जोड नहीं सकता। क्या दर्शक हंगामा 2 को भी बॉल्योड कर सकते हैं? जी नहीं, फ्लिम विनस की है, कानूनन इसका उससे क्या लेना देना, किसी के परिवार में कोई एक गलत करे, तो पुरिवार हो तो मेरा परिवार भी नहीं है, शिल्पा ने बस काम किया है, अगर वो प्रोडूसर होती तो आप कुछ भी कर सकते थे, शिल्पा शिटी फ्लिम में सिप एक्टर है, हिरोईन नहीं है इस फ्लिम की, हंगामा 2 भी आज ही रिलिज हो रही है, और राच कुंद्रा की हिरिंग भी आज ही है, राच कुंद्रा सत्काई जुलाई तक मुंबई पूलिस के हिरासत में रहे फिर जाकर कहीं ये फ्लिम परेश रावल जी और आखिर में शिल्पा के कंदों पर है, ये दोनों कहानी में में पात्र नहीं है, शिल्पा शिटी को सुपर डांस के जज से हटाने की मांग जायज है, यह हमेशा ही होता आया है, फिर ठीक हो जाता है, सुपर डांसर एक पर मेरा सवाल है कि अगर आपको हंगामाटू देखने हैं तो क्या आप राज कुंद्रा जैसे विवाद का इंतजार करेंगे बाकी सोशल मीडिया पर वैसे ही लोग ऐसे विवादों पर लगे रहते हैं जिनके पास बहुत खाली टाइम होता है या जिने बस गौसिप में मज का भर आता है अभी बस इतना ही देखते रिये कलारंग बॉल्योड ल्यूज